Acids are corrosive in nature, ठीक है, कि acids जो होते हैं can cause severe Burns. जो स्ट्रॉन्ग acids होते हैं वो हमारी स्किन पर क्या कर सकते हैं, स्किन बर्न्स कॉज कर सकते हैं। They can cause severe burns, eat up wood, clothes या फिर मेटल्स, इनको क्या कर देते हैं, इनको खराब कर देते हैं। इसीलिए हमें हमेशा जो हमारे acids होते हैं ना, उनको हमेशा हम किस में स्टोर करते हैं, ग्लासेस में स्टोर करते हैं या फिर सिरामिक्स में स्टोर कर सकते हैं। Therefore acids are always stored in glass and ceramics, जैसे ब्रिक्स हैं इसके अंदर, ठीक है, क्ले है इसके अंदर, या पोर्सिलीन है इसके अंदर हम अपने acids को क्या करते हैं, स्टोर करते हैं। और हमने पहले भी पढ़ा था कि acids को हम किसी मेटल वेसल्स में भी स्टोर नहीं करते, ठीक है। तो ये थी सारी acids की properties. What do all acids have common, ठीक है। तो हमने इसमें पहले भी बात करी थी कि जितने भी acids होते हैं उनके पास क्या होता है, उनके पास हाइड्रोजन होता है। तो ऑल acids have hydrogen, ठीक है, सारे ही acids के पास क्या होता है, हाइड्रोजन होता है। और जब हम acids को वाटर के साथ डिसॉल्व करते हैं, ठीक है, so when acids dissolve with water, तो ये क्या करते हैं, they dissociates to form H positive ion, जिसको आप क्या कहते हैं, हाइड्रोजन आयन बनाते हैं। यानी कि जब हम acid को, ठीक है, वाटर के साथ डिसॉल्व करते हैं, फॉर एग्जाम्पल हमने HCl लिया, उसको आपने वाटर के साथ डिसॉल्व किया तो आपने यहाँ पर एक्वस ले लिया, ठीक है, तो ये क्या करेगा, ये डिसोशिएट होगा, ये टूटेगा और यहाँ पर क्या बनाएगा, H positive ion release करेगा प्लस Cl negative ion, ठीक है। तो सारे ही acids के पास, हर acid के पास हाइड्रोजन होता है और वाटर के साथ जब ये डिसॉल्व हो जाते हैं acids तो ये टूटते हैं और क्या रिलीज करते हैं, हाइड्रोजन आयन रिलीज करते हैं। अब ये जो हाइड्रोजन आयन होता है ना, ये इस फॉर्म में एग्जिस्ट नहीं करता, ये हाइड्रोजन आयन वाटर के साथ रिएक्ट करता है और बनाता है H3O positive hydronium ion.
ये हाइड्रोनियम आयन बनाता है, ठीक है। और ये जो हाइड्रोनियम आयन होता है ये ही रिस्पॉन्सिबल होता है एक acid के एसिडिक बिहेवियर के लिए। सो ये होता है, तो H positive कह लो या हाइड्रोनियम आयन कह लो, responsible for acidic nature of acids, for acidic nature, ठीक है। ये बात समझ में आई। अब हम कुछ ऐसे कंपाउंड्स लेते हैं, ठीक है, जैसे कंपाउंड्स लाइक, अच्छा इससे पहले एक दो रिएक्शंस और देख लेते हैं। जैसे हमने यहाँ पर तो पर खाली HCl की रिएक्शन देखी थी, हम एक दो रिएक्शंस और देखते हैं। जैसे H2SO4 ले लेते हैं, ठीक है। सल्फ्यूरिक acid को जब हमने वाटर के साथ डिसॉल्व किया तो इसने क्या बनाया, 2H positive plus SO4 2 negative, ठीक है। इसने भी हाइड्रोजन आयन यहाँ पर रिलीज करा। सिमिलरली अगर आप कोई वीक acid ले लो CH3COOH, ठीक है, तो ये बस वीक acid क्या होता है, कंप्लीटली डिसोशिएट नहीं होता, ठीक है, और ये क्या बनाएगा, CH3COO negative plus H positive. तो हर केस में हाइड्रोजन आयन जरूर रिलीज होगा। ओके ओके, now अब जैसे कि कुछ कंपाउंड्स हैं, कंपाउंड्स लाइक ग्लूकोज, ठीक है। अब जैसे कि ग्लूकोज है, ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या होता है, C6H12O6, ठीक है। या फिर alcohol like glucose and alcohol, alcohol में हम इथेनॉल ले लेते हैं तो C2H5OH, ठीक है। आप देख सकते हो कि इन कंपाउंड्स के पास भी हाइड्रोजन है, ठीक है, लेकिन इनका नेचर एसिडिक नहीं होता, ठीक है। So they have hydrogen but not acidic. तो ये एसिडिक इसीलिए नहीं है, क्यों नहीं है ये एसिडिक, क्योंकि ये डिसोशिएट नहीं होते और हाइड्रोजन आयंस फॉर्म नहीं करते, because they do not dissociate to form hydrogen ion, they do not dissociate to form hydrogen ion. और डिसोसिएशन के लिए डिसोसिएशन जो होता है किसमें होता है, in a presence of water होता है, ठीक है। तो अगर आप इनको वाटर के अंदर भी डालोगे तो ये क्या होगा, हाइड्रोजन आयन में क्या होंगे, डिसोशिएट नहीं होंगे। और अगर हाइड्रोजन आयन ये रिलीज नहीं करेंगे तो हाइड्रोजन आयन ही तो रिस्पॉन्सिबल होता है एसिडिक नेचर के लिए, इसीलिए इनको acids नहीं बोला गया। तो यहाँ पर एक स्टेटमेंट आ जाती है कि all hydrogen All hydrogen containing compounds are not acids. ऐसा नहीं है कि हर कंपाउंड जिसके पास हाइड्रोजन है कि वो acid हो। acid होने के लिए वो जो हाइड्रोजन है उसको डिसोशिएट होकर हाइड्रोजन आयन बनना जरूरी है। But all acids have hydrogen. लेकिन हर acid के पास, चाहे वो स्ट्रॉन्ग acid हो या चाहे वो वीक acid हो, सबके पास क्या होता है, हाइड्रोजन होता है। और ये acid वाटर के साथ डिसॉल्व होने पर हाइड्रोजन आयन। अब यहाँ पर एक एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया। यहाँ पर हमने एक बीकर लिया, मैं ये दोनों साथ साथ कर रही हूँ, ठीक है। दो बीकर हैं, दोनों में हमने यहाँ पे रबर कॉक लगा लिया है, ठीक है। और यहाँ पर हमने आयरन नेल्स लगाए हैं दोनों में, और इन दोनों को ही हमने 6 वोल्ट बैटरी के साथ यहाँ पर क्या कनेक्ट कर दिया है, ठीक है। ठीक है, यहां पर आपने एक बल्ब फिक्स कर दिया है, ठीक है। तो ये क्या है, रबर कॉक है, ठीक है। ये आयरन नेल है, ये 6 वोल्ट की बैटरी है, और ये क्या है, बल्ब है, ठीक है। सेम आपने यहां पर किया, लेकिन इन दोनों एपरेटस में फर्क ये था कि आपने इधर acid भरा, कोई भी acid ले लिया, या तो HCl ले लिया या H2SO4 ले लिया, ठीक है। और यहां पर क्या ले लिया, या तो ग्लूकोज ले लिया या फिर अल्कोहल ले लिया, ठीक है। ये दो एपरेटस आपने सेट कर लिए। अब इन दो एपरेटस से, इन दोनों एक्सपेरिमेंट से हमें ये पता चला कि इस जब हमने ये वाला एपरेटस सेटअप किया, ठीक है, जब आपने HCl और H2SO4 लिया और आपने जब इसको स्विच ऑन किया तो यहां पर बल्ब क्या हो जाएगा, ग्लो करेगा, बल्ब ग्लो, ठीक है। लेकिन यहां पर बल्ब ने ग्लो नहीं किया, बल्ब do not glow. तो यहां पर बल्ब क्यों ग्लो किया, क्यों? क्योंकि यहां पर acid था और हमें पता है acids क्या करते हैं, डिसोशिएट होते हैं, आयंस रिलीज करते हैं। तो यहाँ पर इन्होंने जैसे HCl था उसने क्या बनाया, H positive plus Cl negative, और इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट कौन करवाते हैं, आयंस कंडक्ट करवाते हैं। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट हुई और बल्ब क्या किया, ग्लो किया, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर क्या हुई, कंडक्ट हुई।
ठीक है, लेकिन यहाँ पर ग्लूकोज था और अल्कोहल था, ठीक है। ऑल्दो ग्लूकोज और अल्कोहल के पास भी हाइड्रोजन होता है, लेकिन ये डिसोशिएट नहीं होते, ये आयंस रिलीज नहीं करते, do not release ions, ठीक है, do not release ions, hence do not conduct electricity. इसने इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करी ही नहीं, hence do not conduct electricity, इसीलिए यहाँ पर बल्ब ग्लो नहीं हुआ, ठीक है। इसलिए और ये प्रॉपर्टी भी थी कि जो हमारे acids होते हैं उनको क्या बोला जाता है, इलेक्ट्रोलाइट बोला जाता है। क्यों? क्योंकि एसिडिक सॉल्यूशंस क्या करते हैं, आयंस रिलीज करते हैं, और ये आयंस ही इलेक्ट्रिसिटी को क्या करते हैं, कंडक्ट करवाते हैं। ओके, तो ये एक्सपेरिमेंटल प्रूफ था। ओके, यहां पर अब एक और क्वेश्चन आता है कि distilled water do not conduct electricity but rain water conduct electricity। ठीक है, जो डिस्टिल्ड वाटर होता है, ये एक प्योर फॉर्म ऑफ वाटर है, ठीक है। प्योर फॉर्म ऑफ वाटर का मतलब ये है कि इसके अंदर सॉल्यूट पार्टिकल्स नहीं होते, do not contain solute particles, ठीक है। इसके अंदर क्या होते हैं, कोई भी सॉल्यूट पार्टिकल्स नहीं होते, या फिर आप कह लो इसके अंदर क्या होते हैं, मतलब कोई भी आयोनिक कंपाउंड्स नहीं होते, do not contain ionic compounds, ये एक प्योर फॉर्म है, ठीक है। अगर डिस्टिल्ड वाटर के अंदर आयोनिक कंपाउंड्स ही नहीं है तो ये आयंस बनाएगा ही नहीं, और अगर आयंस नहीं बनाएगा तो ये इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट भी नहीं करेगा, therefore do not conduct electricity, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसके पास आयोनिक कंपाउंड्स ही नहीं है, ये आयंस को रिलीज ही नहीं करता। लेकिन जो रेन वाटर होता है, यहाँ पे जो रेन वाटर होता है, ठीक है, जब यह एटमॉस्फेयर में एंटर करता है रेन वाटर, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रेजेंट होती है ना, उसके साथ ये रिएक्ट करता है और क्या बनाता है, कार्बोनिक acid.
ठीक है, H2CO3। ये कार्बोनिक acid जो होता है ये क्या करता है, रिलीज करता है, ये डिसोशिएट होता है आयंस में। तो ये किसमें डिसोशिएट होगा, 2H positive plus CO3 2 negative में, इसके अंदर ये डिसोशिएट होगा। अब इसने आयंस अगर रिलीज कर दिए, इसीलिए ये इलेक्ट्रिसिटी क्या करेगा, कंडक्ट करेगा। ठीक है, तो इसीलिए रेन वाटर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करता है, but distilled water electricity conduct नहीं करता, ये can conduct electricity. ठीक है, आता है कह लो कि acids जो होते हैं, acids do not show acidic behaviour in absence of water. ठीक है, ये ट्रू है बिल्कुल कि acids जो होते हैं वो एसिडिक बिहेवियर शो करेंगे only in the presence of water. Present acids को जब आप वाटर के साथ डिसॉल्व करते हो ना, acids को जब आप वाटर के साथ डिसॉल्व करोगे तभी वो रिलीज करेंगे आयंस को, रिलीज आयंस। ठीक है, और जो आयंस जो उसने रिलीज कर रहे हैं, ये जो H positive ion है, यही इनके एसिडिक बिहेवियर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। इसीलिए देयरफॉर जो ड्राई HCl gas है, ड्राई HCl gas है, अब क्योंकि ये HCl gas है, इसके अंदर वाटर नहीं है, do not show acidic nature, ये एसिडिक नहीं होती। तो acids only in the presence of water he acidic माने जाते हैं, क्योंकि वो तभी आयंस रिलीज करते हैं, इसीलिए ड्राई HCl gas acidic नहीं होती है। ओके, अब हम बात करेंगे इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी की कि स्ट्रॉन्ग acids और वीक acids में ये कैसी होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं स्ट्रॉन्ग acids. स्ट्रॉन्ग acids में आ जाते हैं mineral acids, और इसमें हम इसके अंदर हम अपना एग्जाम्पल देखते हैं निट्रिक acid का। निट्रिक acid का फॉर्मूला होता है HNO3, nitric acid. ठीक है, अब हमने पहले भी बात करी थी कि हर acid के पास क्या होता है, हाइड्रोजन, और जब हम acids को वाटर के साथ डिसॉल्व करते हैं, यहाँ पर ये एक्वस बन गया, जब ये वाटर के साथ डिसॉल्व करते हैं तो इनके अंदर प्रॉपर्टी होती है कि ये डिसोशिएट करते हैं, ये आयंस के अंदर टूटते हैं। तो ये आयंस में टूटेगा और ये बनाएगा H positive ion plus NO3 negative ion। ठीक है, तो ये होते हैं स्ट्रॉन्ग acid. स्ट्रॉन्ग acids जो होते हैं ना वो कंप्लीटली आयोनाइज्ड हो जाते हैं, कंप्लीटली आयोनाइज्ड हो जाते हैं, ठीक है, मतलब कंप्लीटली वो आयंस में टूट जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पर ये जो आयंस मिलते हैं ये हमको लार्ज अमाउंट में मिलते हैं, large amount of ions produced, large amount of ions produced, ठीक है। तो यहाँ पर कंप्लीट आयोनाइजेशन हो रहा है इसका HNO3 का, और लार्ज अमाउंट में आयंस मिल रहे हैं, इसीलिए स्ट्रॉन्ग acids की इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी भी क्या होती है, ज्यादा होती है, ठीक है। तो high electric conductivity, high electric conductivity, ठीक है। अब अगर हम कंपेयर करें वीक acids से, तो वीक acids जो होते हैं उसमें एग्जाम्पल देखते हैं एसिटिक acid का, CH3COOH, ठीक है। तो इसके पास भी हाइड्रोजन है, ठीक है, लेकिन जो वीक acids होते हैं वो पार्शियली आयोनाइज्ड होते हैं, पार्शियली टूटते हैं आयंस में। तो ये बनाएगा CH3COO negative, इसको कहते हैं acetate ion, acetate ion plus H positive. अब यहां पर ये जो आयंस बन रहे हैं ये क्या होते हैं, लेस अमाउंट में स्मॉल अमाउंट में बनते हैं, ठीक है। तो small amount of ions produced, ठीक है। स्मॉल अमाउंट ऑफ आयंस क्यों प्रोड्यूस हो रहे हैं, क्योंकि यहां पर पार्शियल आयोनाइजेशन हो रही है, ये कंप्लीटली डिसोशिएट नहीं हो रहा। यहां पर लिख लो पार्शियल आयोनाइजेशन, ठीक है। इसीलिए जो वीक acids होते हैं उनकी कंडक्टिविटी क्या होती है, लो इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी होती है, लो इलेक्ट्रिक कंडक्टिविटी, ठीक है। तो ये था स्ट्रॉन्ग acids के बारे में और वीक acids के बारे में। जो एक लास्ट टॉपिक जो यहाँ पर acids में रह गया वो है uses of mineral acids, uses of mineral acids, जिसके अंदर हम निट्रिक acid का यूज देख लेते हैं। निट्रिक acid जो होता है ये फर्टिलाइजर्स में यूज होता है, ठीक है, एक्सप्लोजिव्स में यूज होता है। एक्सप्लोजिव्स में यहाँ पर इसका एग्जाम्पल लिख लो TNT, ठीक है, ट्राई नाइट्रो टोलुइन। इसकी फुल फॉर्म जो है ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये जो ट्राई नाइट्रो टोलुइन होता है ये पेल येलो सॉलिड होता है, पेल येलो सॉलिड होता है, ठीक है। तो ये था निट्रिक acid का यूज। सेकंड जो होता है HCl का यूज देख लेते हैं कि जो HCl होता है ये लेदर इंडस्ट्रीज में, डाई स्टफ्स में या फिर टेक्सटाइल्स में यूज होता है। ठीक है, इसके अलावा जो थर्ड है वो है H2SO4 sulphuric acid. ये फर्टिलाइजर्स में यूज होता है, पेंट इंडस्ट्रीज में यूज होता है, ठीक है, प्लास्टिक्स में यूज होता है, केमिकल्स में यूज होता है। ठीक है, तो ये जो सल्फ्यूरिक acid होता है ये फर्टिलाइजर्स बनाने में, पेंट, प्लास्टिक्स या फिर केमिकल्स की मैन्युफैक्चरिंग के लिए यूज होता है। तो इनके आप यूजेस और ज्यादा डिटेल में अपनी बुक से देख सकते हैं। ठीक है, तो इसी के साथ यहाँ पर जो एसिड बेस एंड सॉल्ट का जो टॉपिक acid है वो हमने यहाँ पर पूरा कवर कर लिया है। तो अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो तो आप इसे जरूर लाइक करें, subscribe करें, share करें एंड कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट्स अपने ड्रॉप करें। Thanks for watching.